Hello friends, welcome to my channel. So कल के लिए बात करते हैं हम लोग मंडे के लिए ट्वेंटी फोर्थ मई 2021 के लिए। सो, ये बैंक निफ्टी का हमारा चार्ट है जिसमें हमें कल के लिए जो टारगेट है हमारा 34,700 पे हमें बाय करना है, जिसमें 34,850 हमारा फर्स्ट टारगेट है, सेकंड टारगेट 35,000 है एंड स्टॉप लॉस इसमें आपको लगाना है 34,600। एंड अगर बाई सेल साइड में आपको मौका मिलता है तो आपको सेल साइड में जो लेना है वो है हमारा 34,400 एंड फर्स्ट टारगेट हमारा होगा 34,300 and second target 34,150 and stop loss हमें लगाना है 34,600। सो ये बैंक निफ्टी का। चलते हैं निफ्टी की तरफ अब हम। ओके, सो मेरा ये निफ्टी का हमारा ये चार्ट है निफ्टी फिफ्टी का, जिसमें हमारा जो मंडे के लिए हमारा जो टारगेट होगा वो हमारा होगा 15,200 पे हमें बाय करना है जब एंड फर्स्ट टारगेट हमारा 15,290 होगा, सेकंड टारगेट हमारा 15,350 एंड इसमें हमें स्टॉप लॉस लगाना है 15,160 पे। एंड अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है तो सेल में हमें 15,100 लेना है एंड फर्स्ट टारगेट हमारा 15,000 का होगा, सेकंड 14,970 एंड जिसमें स्टॉप लॉस हमें लगाना है 15,160 का। सो, ये हमारा निफ्टी बैंक का है कल के लिए आपको टारगेट। सो, चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट स्टॉक लिए, जिसमें हमने मैंने आपके लिए दो तीन स्टॉक सेलेक्ट करके रखे हैं कल के लिए। सो, मेरा जो हम आई I mean mean, चलते हैं हम लोग नेक्स्ट अपने स्टॉक की तरफ। सो, हमारा पहला सो, हमारा ये फर्स्ट आईआरसीटीसी का आपके लिए स्टॉक है जिसमें आपको बाय करना है। इसमें हमें बाय करना है कल के लिए eighteen thousand one thousand eight hundred eighty पे एंड फर्स्ट टारगेट हमारा होगा one thousand nine hundred and second target होगा हमारा one thousand nine hundred twenty five, जिसमें हमें स्टॉप लॉस लगाना है वन थाउजेंड एट हंड्रेड सिक्सटी का। एंड अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है देन सेल आपको तब करना है जब हमारे one thousand eight forty five पे हमें सेल करना है एंड फर्स्ट टारगेट हमारा होगा one thousand eight twenty five and second target हमारा one eight one thousand eight hundred ten and इसमें स्टॉप लॉस हमें लगाना है 1860। सो ये मेरा I R C T C का कल के लिए है। चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। सो, कल के लिए हमारा नेक्स्ट स्टॉक है Tata motor. So Tata motor में हमें कल अगर बाई साइड में मौका मिलता है तो बाई आपको करना है 316 पे एंड हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 320 एंड सेकंड टारगेट हमारा होगा 323, जिसमें हमें स्टॉप लॉस लगाना है 312 पे। एंड अगर हमें इसमें मौका मिलता है सेल साइड में तो हमें सेल करना है 310 पे एंड हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 306 एंड सेकंड टारगेट हमारा होगा 33 पे, मतलब 303 पे एंड स्टॉप लॉस हमें लगाना है 312 पे। सो ये कल के लिए टाटा मोटर का आपके लिए है टारगेट्स। और चलते हैं हम लोग नेक्स्ट अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ, next but not least. So ये हमारा यूपीएल का है कल के लिए, जिसमें हमें बाय करना है 784 पे and second target, first target इसमें हमारा होगा 790 का एंड सेकंड टारगेट हमारा होगा 792 का। स्टॉप लॉस हमें ट्रिपल सेवन रखना है एंड अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है देन सेल करना है आपको 772 पे एंड इसमें हमारा फर्स्ट टारगेट होगा जो होगा हमारा 769 एंड सेकंड टारगेट 765। इसमें हमें स्टॉप लॉस लेके चलना है 778 पे। सो, ये मेरा कल के लिए आप लोगों के लिए स्टॉक्स थे और बैंक निफ्टी निफ्टी के लिए सबके लिए। सो, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहे उसके लिए आप बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मैं रेगुलर वीडियोस डालती रहूँ तो आपको टाइम पे मिल जाए। सो, कल के लिए best of luck and thank you so much मेरे वीडियोस देखने के लिए और इसे सब्सक्राइब करने के लिए। सो, अगर आप लोगों को जेन्युइनली अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मुझसे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। So thank you so much, कल मिलते हैं, बाय बाय।